हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे Youtube channel में जिसका नाम है CivilPlusIt Techno। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं delhi mumbai expressway के बारे में। मुंबई दिल्ली एक्सप्रेसवे जो कि दिल्ली और मुंबई के बीच में बनाया जा रहा है, उसकी कुल लेंथ 1350 किलोमीटर है, जिसे फ़िलहाल एट लेन्स के लिए बनाया जा रहा है, पर फ्यूचर में इसे 12 लेन का बनाया जा सकता है। इसके लिए इन्होंने बीच में चार लेन्स के लिए डिस्टेंस और स्पेस रिजर्व कर दी है। निर्माण अंडर असेस कंट्रोल एक्सप्रेस की तरह किया जा रहा है। यह जो रोड है वो भारत की राजधानी को भारत की फाइनेंशियल राजधानी से आपस में जोड़ता है। Vadodara Mumbai expressway construction work को भी इसमें जोड़ा गया है। इस प्रोजेक्ट का फाउंडेशन स्टोन जो रखा गया था वो रखा गया था हमारे यूनियन मिनिस्टर nitin gadkari जी के द्वारा, सुषमा स्वराज और अरुण जेटली जी की उपस्थिति में। इसका जो टाइमिंग था जिस दिन इसको फाउंडेशन स्टोन को रखा गया था वो था हमारा 8 मार्च 2019 को। इस प्रोजेक्ट की जो टोटल लागत है वो अभी बताई जा रही है 1 लाख करोड़ रुपए, जिसमें लैंड एक्विजिशन को भी जोड़ा गया है। इसमें एडिशनल 30 किलोमीटर का स्पर भी बनाया जाएगा, जिसकी मैनेजमेंट और कंस्ट्रक्शन का ध्यान National Highway Authority of India करेगी, जो कि नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जेवार से बल्लभगढ़ पर बनाया जाएगा। इसको मार्च 2023 तक कंप्लीट करने का लक्ष्य रखा गया है और यह भारत का सबसे लंबा एक्सप्रेसवे होगा। इस प्रोजेक्ट के अंडर जो जो राज्य आएँगे उसके बारे में हम बात करते हैं। तो delhi mumbai expressway कनेक्ट करेगा D N N T flyway, जो कि दिल्ली जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, जो कि महाराष्ट्र वाया dausa, Kota, रतलाम, वडोदरा एंड सूरत को इस प्रोजेक्ट के माध्यम से जोड़ेगा। ये दिल्ली 9 किलोमीटर और इसमें हरियाणा का एक सौ उनतीस किलोमीटर, rajasthan का 373 किलोमीटर, मध्य प्रदेश का 244 किलोमीटर, गुजरात का 426 किलोमीटर और महाराष्ट्र का 171 किलोमीटर का एरिया, एरिया इसमें शामिल होगा, जिसपे कि इस एक्सप्रेसवे को बनाया जाएगा।
इसमें जो मेन एक्सप्रेसवे है वो सोहना टू विरार है, जिसकी कुल लेंथ एक हज़ार एक सौ अट्ठानवे किलोमीटर है। इसमें दो एडिशनल स्पर्स को भी ऐड किया जाएगा, जिसकी length DND Faridabad K M P fifty nine kilometre बताई जा रही है। और उसके अलावा विरार जे एन पी टी बानवे किलोमीटर है, जो कि इस इस प्रोजेक्ट को बढ़ाकर 1350 किलोमीटर करती है। जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ, इस प्रोजेक्ट को इनिशियली आठ लेन्स के लिए बनाया जाएगा और इसे ग्रीन फील्ड अलाइनमेंट के अकॉर्डिंगली बनाया जाएगा बैकवर्ड एरियाज़ में। अभी प्रेजेंट समय में दिल्ली मुंबई वाया रोड 24 घंटे का समय लगता है, लेकिन इस प्रोजेक्ट के कंप्लीट होने के बाद जो यात्री हैं वो दिल्ली से मुंबई की यात्रा 10 से 12 घंटे में पूरी कर सकेंगे। इस प्रोजेक्ट में काफ़ी खास बातें हैं, लेकिन जिनमें से एक है कि इस एक्सप्रेस के बीच में चार लेन्स के लिए स्पेयर रिजर्व की गई है, जिससे फ्यूचर में आठ लेन से इसे बारह लेन का बनाया जा सकेगा। इस प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूट करने के लिए 52 पैकेजेस का यूज़ किया जा रहा है, जिसमें से 31 packages are under engineer procurement and construction model और ईपीसी प्रोजेक्ट, जैसे कि EPC project means Sohna Vadodara segments जो कि इसमें यूज़ किया जा रहा है, वो ईपीसी प्रोजेक्ट के अंडर आता है। बाकी बचे हुए 21 packages are hybrid annuity model और एचएएम प्रोजेक्ट हैं, जिसमें एचएएम मॉडल जो है वो एक हाइब्रिड और mixture of EPC model और बोट मॉडल है, जिसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पे करेगी 40 परसेंट जो भी प्रोजेक्ट का कॉस्ट होगा। उसका प्रयोग ट्रेंचेस जैसे कि माइलस्टोन में 40 परसेंट का इस्तेमाल किया जाएगा, बाकी 60 परसेंट का कॉन्ट्रैक्टर द्वारा बैलेंस किया जाएगा। इस प्रोजेक्ट के दौरान गुजरात के एक कॉन्ट्रैक्टर पटेल इंफ्रास्ट्रक्चर ने एक world record बनाया। इस कॉन्ट्रैक्टर ने 24 घंटे में दो दशमलव पाँच आठ किलोमीटर लंबी और चार लेन चौड़ी, जिसकी dimension four into two point five eight equal to ten point three two lane kilometre के इक्वल होती है, जिसने इसको पेमेंट क्वालिटी कंक्रीट को बिछा के दिया और उसका काम कंप्लीट किया। Special features used in Mumbai Delhi expressway. तो दोस्तों, इसमें जो चार मेन स्पेशल फीचर्स यूज़ किए गए हैं उसके बारे में बात करते हैं। इसमें जो पहला फीचर यूज़ किया गया है वो है वे साइड एमिनिटीज़, इस एक्सप्रेस में 93 प्लेसेस पर वे साइड एम्यूनिटीज़ बनाई जाएंगी, जो कि हमें ATM, hotel, retail shops, food courts, charging stations for electrical vehicles और फ्यूल स्टेशन की सुविधा भी दी जाएगी। यह भारत की पहली एक ऐसा एक्सप्रेसवे होगा हेलीपैड्स और पूरी तरह कैपेबल और इक्विप्ड ट्रोमा सेंटर्स का निर्माण किया जाएगा, जिसकी सुविधा हर 100 किलोमीटर डिस्टेंस पर यात्रियों को प्राप्त होगी। इसमें जो सेकंड स्पेशल फीचर है वो है इलेक्ट्रिक हाईवे। 25 मार्च 2021 को यूनियन मिनिस्टर nitin gadkari जी ने लोकसभा में एक प्लान पास किया, जिसके अनुसार एक्सप्रेसवे को बढ़ाया जाएगा और इस पर ही ई हाईवे का निर्माण किया जाएगा, जहां पर ट्रक और बसेस 120 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से दौड़ सकती हैं। और इस जगह पे इन्हें इलेक्ट्रिक व्हीकल को चार्ज करने के लिए इलेक्ट्रिक स्टेशंस भी प्रोवाइड किए जाएंगे। तीसरा और मोस्ट इम्पोर्टेंट जो इसमें फीचर दिया गया है वो है इन्वायरमेंट फ्रेंडली। इस एक्सप्रेसवे को इन्वायरमेंट फ्रेंडली बनाने के लिए लगभग 2 मिलियन प्लांट्स का यूज़ किया जाएगा और ये प्लांट्स एक्सप्रेसवे के बोथ साइड वो दोनों तरफ लगाए जाएंगे। इसमें ड्रिप वाटर इरिगेशन मेथड का प्रयोग किया जाएगा, जिससे कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम को भी हर 500 मीटर अंतराल के बाद उपयोग में लाया जा सके और इस्तेमाल किया जा सके। इस एक्सप्रेसवे में जिस इलेक्ट्रिसिटी का प्रयोग होगा वो स्टेट ग्रिड्स और सोलर पावर से ली जाएगी। इसका फोर्थ और लास्ट स्पेशल फीचर जो इसमें दिया गया है वो है इसमें 5 natural looking wild life crossing bridge और टनल्स बनाए जाएंगे, जिनकी लंबाई लगभग 2.5 किलोमीटर होगी, जिनको वाइल्ड लाइफ कॉरिडोर और टाइगर रिजर्व के लिए बनाया जाएगा और इनको वाइल्ड लाइफ कॉरिडोर कहा जाता है, जिसमें से एक टनल का निर्माण मुकुंदरा हिल नेशनल पार्क के लिए किया जाएगा, जो कि भारत की पहली 8 लेन वाइल्ड टनल होगी। यह भारत का एकमात्र एक्सप्रेसवे है जिसमें वाइल्ड लाइफ क्रॉसिंग का यूज़ किया जा रहा है। यह expressway Aravalli wild life corridor से गुजरेगा, जिसके अलावा 4 टाइगर रिजर्व ऑफ rajasthan, जिसका नाम सरिस्का टाइगर रिजर्व है, उसके लिए भी इसमें ब्रिजेस और टनल्स का निर्माण किया जाएगा। तो दोस्तों, ये भारत का एक बहुत ही अच्छा और इम्पोर्टेंट प्रोजेक्ट चला हुआ है, जो कि अभी दिल्ली और मुंबई के बीच में है। इसमें पहली बार वाइल्ड लाइफ को ध्यान में रखते हुए उनको डिस्टर्बेंस ना हो, उसके लिए इस एक्सप्रेसवे को तैयार किया जा रहा है और बनाया जा रहा है, ताकि उनको कोई।
एक्सप्रेसवेज को डिटेल्स में जानने के लिए मेरा एक नेक्स्ट वीडियो आने वाला है, उसको आप देख लीजिएगा। लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जिससे कि आप उस वीडियो को आसानी से देख सकेंगे, आपत्ति ना हो। तो दोस्तों, इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए, और मेरे आने वाले वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.